दोस्तों css की इस सीरीज में आज हम लोग देखेंगे css का box model. Actually box model क्या होता है, तो जब भी कोई HTML component page के ऊपर रेंडर होता है, चाहे वो पैराग्राफ हो सकता है या वो कोई डिव एलिमेंट हो सकता है, जब भी वो पेज के ऊपर रेंडर होता है तो वो एक बॉक्स के फॉर्मेट में रेंडर होता है, या हम बोलें कि एक रेक्टेंगल फॉर्मेट में वो रेंडर होता है। तो ये जो स्क्रीन पे ये जो डायग्राम दिख रहा है, इसमें जो कंटेंट वाला एरिया है ना, कंटेंट के ऊपर आता है पेडिंग, पेडिंग और फिर बॉर्डर और फिर मार्जिन। मार्जिन क्या होता है, जैसे अगर एक पेज पे मान लीजिए दो पैराग्राफ रेंडर हो रहे हैं या एक पेज पे मान लीजिए दो डिव एलिमेंट रेंडर हो रहे हैं, तो दोनों के बीच का जो मार्जिन है वो मार्जिन होता है। और अगर मैं पेडिंग की बात करूं तो जो कंटेंट एरिया होता है उसका और बॉर्डर के बीच का जो डिफरेंस होता है वो यहाँ पर पेडिंग होता है। ठीक है, इसको समझने के लिए हम लोग चलते हैं गूगल पे। तो यहाँ पे मैंने ये गूगल ओपन किया और यहाँ पे मैंने इसको इंस्पेक्ट एलिमेंट करके यहाँ पे इसका बॉक्स का जो लेआउट है वो ओपन किया। अभी आप देख रहे हैं मैं यहाँ पे इस वाले रीजन को सेलेक्ट कर रहा हूँ माउस से, जिसमें हाइट और विड्थ लिखी हुई है कि पंद्रह fifteen fifteen thirty two into eighty eight. ये तो ये इमेज को मैंने सेलेक्ट किया तो आप देख रहे हैं यहाँ पर पेडिंग, पेडिंग यानी कि ये इमेज और बॉर्डर, ये जो बॉर्डर यहाँ पर दिखाई दे रही है जिसमें कि टू पिक्सल की बॉर्डर है, देखिए टू पिक्सल की यहाँ पे बॉर्डर है। अगर मैं इस बॉर्डर साइज को चेंज करूंगा तो ये सिक्स पिक्सल की हो जाएगी, ये सिक्स पिक्सल कर दिया मैंने। तो बॉर्डर और कंटेंट एरिया, हम जो भी हाइट और विड्थ अप्लाई करते हैं वो इस कंटेंट एरिया के ऊपर लगती है। कंटेंट एरिया यानी कि ये वाला जो रीजन है इसको हम लोग बोलते हैं कंटेंट एरिया। ये जो एरिया है ये होता है हमारा, ये कंटेंट एरिया होता है। तो जो भी हाइट और विड्थ हम लोग यहाँ पे लगाते हैं वो लगता है इस कंटेंट एरिया के ऊपर, ये वाले कंटेंट एरिया के ऊपर। और जो पेडिंग होती है, पेडिंग होती है कि ये कंटेंट एरिया और बॉर्डर के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको हम लोग पेडिंग बोलते हैं। और इस पेडिंग को कम ज्यादा करने के लिए हम लोग पेडिंग, ये एक प्रॉपर्टी होती है जिसमें हम लोग लिखते हैं padding top left right bottom, इस तरीके से हम लोग पेडिंग को मैनेज कर सकते हैं। उसके ऊपर जो होता है वो बॉर्डर प्रॉपर्टी होती है। बॉर्डर प्रॉपर्टी यहाँ पे मैंने बॉर्डर लगाई इसलिए ताकि मैं इसको यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकूं, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पर ये बॉर्डर जो है वो यहाँ पर लगाया है। और उसके बाद में आता है मार्जिन। मार्जिन यानी कि दो एलिमेंट के बीच का जो गैप होता है उसको हम लोग मार्जिन बोलते हैं। और कंटेंट एरिया से लेके बॉर्डर तक के बीच का जो गैप होता है उसको हम लोग पेडिंग बोलते हैं। अब इन इन जो पेडिंग और मार्जिन है, ये एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेडिंग और मार्जिन में क्या डिफरेंस होता है। तो इसको समझने के लिए हम लोग इस box model की बात कर रहे थे।
यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ पे ये जो डिफरेंस होता है, यानी कि ये कंटेंट है और कंटेंट से लेके बॉर्डर ये होता है हमारा पेडिंग, और ये जो है बॉर्डर के बाहर साइड का जो स्पेस होता है वो हमारा होता है मार्जिन। ठीक है, अब ये जो मॉडल है box model, ये हर एक एलिमेंट को जब कोई भी एलिमेंट हम पेज के ऊपर रेंडर करते हैं तो वो इसी फॉर्मेट में रेंडर होता है। और पेडिंग को और मार्जिन को मैनेज करने के लिए हमारे पास में CSS की कुछ प्रॉपर्टीज होती है। तो जैसे अगर मैं CSS की प्रॉपर्टीज की बात करूं तो CSS की ये जो प्रॉपर्टी होती है उसमें क्या होता है, CSS की जो प्रॉपर्टी होती है उसमें होता है मार्जिन के लिए कि padding top, padding top, padding right, padding bottom और पेडिंग। पेडिंग यानी कि शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी होती है पेडिंग, जिसमें हम लोग चारों वैल्यू को एक साथ डिनोट कर सकते हैं। तो ये जो प्रॉपर्टी होती है कुछ इस तरीके से ये प्रॉपर्टीज होती है, जिसमें हम लोग बोलेंगे कि पेडिंग, ये पेडिंग टॉप यानी कि पेडिंग टॉप से मतलब ये वाला जो गैप होता है इसके लिए पेडिंग टॉप यूज होता है। उसके बाद में पेडिंग बॉटम यानी इसके लिए पेडिंग बॉटम यूज होता है, और पेडिंग लेफ्ट और पेडिंग राइट, इस तरीके से ये चार प्रॉपर्टी होती है। और अगर हमको इसको शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी में हमको यूज करना है तो इसको शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी में यूज करने के लिए हम लोग पेडिंग प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं। सेम यही चीज होती है मार्जिन के साथ। तो मार्जिन की भी हमारे पास में चार प्रॉपर्टी होती है, मार्जिन टॉप, बॉटम, लेफ्ट और राइट। तो इस तरीके से ये जो एलिमेंट है वो पेज पे रेंडर होने के लिए box model को फॉलो करता है, और box model की हेल्प से हम लोग यहाँ पर पेडिंग और मार्जिन किसी भी एलिमेंट की पोजीशन जब हम लोग फिक्स करते हैं पेज के ऊपर तो वहां पर हमको पेडिंग और मार्जिन का ध्यान रखना होता है। तो ये इस तरीके से ये जो पेज है वो लेआउट सेट करता है और पेडिंग और मार्जिन को हम इन अगर मैं काउंट की बात करूं तो ओवरऑल आठ प्रॉपर्टी होती है, चार पेडिंग के लिए चार मार्जिन के लिए। लेकिन अगर हम लोग इसको शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी में करेंगे तो हम लोग दो प्रॉपर्टी भी इसको बोल सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग मार्जिन और पेडिंग देके पेज के कंपोनेंट की पोजीशन को मैनेज कर सकते हैं।